नमस्कार बच्चो अपना जो लाश टोपिक चल रहा है इसमें बन साज़ेदारी खाता बैयों में समायजन उसकी कल एक विदी करवाई थी मैंने आपको एक प्रिविष्टी द्वारा सुधार या समायजन अब इसकी दूसरी विदी है प्रिविष्टियों द्वारा सुधार या लावानी समायजन खाता खोल कर सुधार इसमें यह अंतर है कि उसमें एक प्रिविष्टी करनी थी और एक विशलेशन तालिका बनानी थी जबकि इस विदी में आपको क्या है एक प्रिविष्टी की दर है जगे कई प्रिविष्टियों करनी है और लावानी समायजन ख बनाना है तो पहले क्या करना इसमें profit and loss adjustment account बनाना है और उसकी साहता से आपको प्रिविष्टियां करनी है तो पहले आप करेंगे लाबानी सुमाईजन खाता बनाएंगे तो जैसे अपने profit and loss appropriation account बनाया था लाबानी नियोजन खाता वैसे ही बनेगा उसी तरह से बनेगा थोड़ा सा फरक होएगा इसमें वो क्या है देखो मानलो अपने सबसे पहले लाबानी नियोजन खाता बनाते हैं तो सबसे पहले उसमें net profit लिखते हैं जो पिछे चे आगे पेंडल से लगते हैं लेकिन इसमें वो नहीं लिखेंगे क्योंकि net profit तो हमने पिछले साल बांट दिया अब हमारे पास कोई profit नहीं बचा है इसलिए उसमें कोई profit नहीं लिखा जाएगा नहीं कोई loss लिखा जाएगा अब मालो हम कुछ एक item है जो partner को देना भूल गए या फिर partner से वसूल करना भूल गए जैसे कल हमने example किया था इस विदी अलग थी लेकिन था यही सैम बंसाज़ेदारी खाता वही हमें समय जन था उसमें जैसे मालो किसी partner को interest देना भूल गए capital पे या फिर R&P ब्याज देन लेना भूल गए किसी partner को salary देना भूल गए या फिर commission देना भूल गए उसका सुधार हमें इसमें कैसे करना है एक तो इसमें बनाना आपको लाबानी समय जन खाता और एक बनाना है आपको उसकी साहता से प्रिष्टियां और उसके बाद आपका यह lesson complete हो जाएगा तो यह last अपना चल रहा है इसमें देखो आपने इसको कल वाली example की साहता से करते हैं लेकिन थोड़ा सा उसमें difference कर देते हैं कल मैंने आप उताया था कि पूंजी पर व्याजमेशा प्रारमभिक पूंजी पर दिया जाता है अब मान लेते हैं कि इसमें अंतिम पूंजी दे रखी है तो सबसे पहले आपका करी होईगा वो कहे प्रारमभिक पूंजी ग्यात करना होईगा मान ले किसी फरम में A और B लाबों को तीन अंपाद दो में बाटते हैं जाज़ेदार हैं 31 मार्च 2018 को उनकी जो फुन्जी है वो A की केपिटल है वो कितनी है A की 50,000 और B की 60,000 यह 31 मार्च 2018 को आपको A और B की केपिटल दे रखी है जो 50,000 और 60,000 है यह मालने रते हैं खाते 31 मार्च 2018 को बंद होती है तो यह आपकी केपिटल है वो कौन सी होगी यह मालनो क्लोजिंग केपिटल होगी और 31 माद 2018 को 50 जार 60 जार है जो closing capital है लेकिन ब्याज है वो अपने opening capital पर देते हैं तो सबसे पहले क्या करना आपको इसकी साहता से opening capital गयाद करनी है तो opening capital गयाद करने का तरीका क्या होता है इसमें जो adjustment कर दिये पिछले साल का जो lab था उन्हें बांट दिया उस lab को अपिस क्या करना है less करना है और आहरण के गयरा है उसे क्या करना है add करना है अब आपको यह कहें पिछले वर्स के जो last year के जो drawing थी last year की वो 10,000 और 8,000 थी 10,000 और 8,000 थी जो वर्स के प्रारम में कर ली उन्होंने last year की जो drawing थी वो 10,000 और 8,000 last year की drawing थी जो फुरू में कर ली उन्होंने और पिछले साल का जो profit था वो profit था अपना 30,000 रुपे का तो last year profit कितने का था 30,000 का अब 30,000 का profit था तो 30,000 के profit को हमने किस ratio में बंटा होगा 3,000 रेश्वों में बंटा होगा जिसे हमने लाब अजनुपात में बंट दिया होगा तो 3,000 बंटा होगा 30,000 को तो कितना कितना है होगा इसका 18,000 और इसका 12,000 आपको ये कहे कि पिछले साल इनका समाईजन कर दिया गया है यानि इतनी ड्रोइंग थी 10,000 और 8,000 की इतना profit था 18,000 और 12,000 जिसका हमने adjustment क्या कर दिया है कर दिया और उसके बाद हमारी जो अंतिम पूंजी है वो 50,000 और 60,000 अब आपको ये कहे कि आप क्या क्या करना बोल गए जैसे आपको ये कहे कि इसाज़दारों को पूंजी पर ब्याज लगाना बोल गए पूंजी पर ब्याज 10 पर तिसत लगाना था जो नहीं लगाया गया पूंजी पर व्याज वो कितना लगाना था आपको दस परतिसत जो नहीं लगाया A को वेतन दस अजार रुपे प्रतिवर्स देना बूल गए B को कमिशन बीशजार प्रतिवर्स आरण पर 10 परतिसत वार्सिक ब्याज इतना कार्य करना बूल गए और उससे पहले हमने अंतिम खाते त्यार करती है अब आपको यह कहें इसमें कि आपको प्रिष्टियों द्वारा सुधार करना है या फिर लाबानी समाईजन खाता खोल के सुधार करना है स्वाल के अपना कि A और B लाबों को तीन अनपाद दो में बांटते वे साज़दार है A और B लाबों को तीन अनपाद दो में बांटते वे साज़दार है 31 माज जो 18 को साल अपना समापत हो रहा है खाते बंद हो रहे हैं उस दिन उनके केपिटल 50 जार और 60 जार है अब आपको कहें कि इसमें निमन दो समाइज अमने कर दिये हैं एक तो लास्ट एर की जो ड्रोइंग थी वो कितनी थी 10,000 रुपे की A की और B की वो 8,000 की और लास्ट एर का जो प्रोफिट था 30,000 का जिसे अमने साज़दारों में उनके लाबानिय नुपात में बांट दिया है तो वो कितना था 30,000 को जब अमने साज़दारों में बांटा होगा तीन दो में तो 18,000 और 12,000 आ गया अब ये कहते हैं कि निमन मदों को इसमें समाइज जित करना बूल गए ये जो आइटम है ये हमने समाइज जित नहीं किये तो पहले क्या करना आपको एक तो लिखावा है कि कुंजी पर 10,000 बार सीधर से ब्याज देना बूल गए एक उवेतन 10,000 पर प्रतिवर्श देना था वो बूल गए बी को कमिशन 20,000 रुपे प्रतिवर्श देना था वो भी भूल गए और आरन पर 10% प्रतिवर्श देना था वो लगाना भूल गए और ये आरन आवसाज दारों ने शुरू में कर लिया मानलो तो पुरे साल का ब्याज लग जाएगा अब पहले चीज तो ये देखो कि हमें इंट्रेस्ट ओन केपिटल देना है 10% अब इंट्रेस्ट ओन केपिटल जब 10% देंगे उससे पहले आपको ये जो क्लोजिंग केपिटल है उसे ओपनिंग केपिटल में बदलना पड़ेगा क्योंकि पून्जी पर ब्याज है वो ओपनिंग केपिटल पर ही दिया जाता है कलोजिंग केपिटल पर नहीं दिया जाता अब पहला कारिया आपका क्या है आपको पून्जी पर गयाद करने से पहले आपको ओपनिंग केपिटल गयाद करनी है प्रारमधिक पुण्जी ग्याद करनी है तो सबसे पहला आपका कारिया क्या होगा आपको प्रारमधिक पुण्जी ग्याद करनी है अब प्रारमधिक पुण्जी का क्या सुत्तर होते हैं देखो प्रारमधिक पुण्जी की गड़ना calculation of opening capital इसके लिए देखो सबसे पहले आपको अंतिम पुंजी ले नहीं है अंतिम पुंजी A की और B की किसके लिए नहीं है A की और B की तो A की पुंजी अंतिम है वो कितनी दे रखी है 50,000 और B की कितनी है 60,000 यह कहादा रखे अंतिम पुंजी इसको आपको प्रादम पुंजी ग्याद करने के लिए जो जो यह समयजन कर दिये गए है आपने क्या करते है कि RN साज़दारों को देते है तो उसे वापिस क्या करना है RN को वापिस add करना है क्योंकि वो capital में से less किया जाता है तो अब उल्टा चलना पड़ेगा जो चीज अपने loss करते है माइनस करो माइनस करते है वो plus करो तो drawing को अपने capital में से क्या करते है, less करते हैं तो वो वापिस add कर दो profit को क्या करते है, add करते है उसे क्या करेंगे, अपने less करेंगे, तो add करो इसमें आहरन add क्या करोगे, आहरन आहरन कितना कितना है, A का है, 10,000 और B का कितना है, 8,000 इसे वापिस क्या करोगे एड करोगे तो यह आ गया 60,000 और यह आ गया अपना 68,000 ठीक है उसके बाद देखो प्रोफिट को क्या करना है वापिस लेस लाब हो में इस्सा क्योंकि लाब को केपिटल में जोडा जाता है अब क्या करेंगे उसे गटा देगे तो लाब हो में इस्सा हो गया 18,000 तो A का और B का कितना हो गया 12,000 ऐसा करके आपकी प्रारंभिक पुन्जी आ जाएगे तो यहाँ पर लिखेंगे प्रारंभिक पुन्जी बराबर 60,000 में 18,000 गटा देंगे सेसा आपका बच गया 42,000 तो इसकी प्रारंभिक बच गई 68 में से क्या करेंगे 12 गटा देंगे तो कितनी बचेगी 56,000 बचेगी तो A की प्रारंभिक पुन्जी 42,000 और B की प्रारंभिक पुन्जी 56,000 यह उनकी प्रारमभीक पूजी बचकी, कैसे निकाली, सबसे पहले अनतिम पूजी ले ली अनतिम पूजी के अंदर आपने क्या कि आरन को वापीश एड कर दिया और लाभों का जो इससा था वापीश लैस कर दिया ऐसा करके आपकी प्रारमभीक पूजी आगी A की 42,000 और B की 56,000 इतना करने के बाद आपको क्या करना है Profit and Loss Adjustment Account बनाना है जिसमें आपको इन समाईजनों को करना है तो कैसे बनेगा देखो Profit and Loss Adjustment Account Profit and Loss Adjustment Account Profit and Loss Adjustment Account तो सबसे पहले देखो अपने इसमें Profit तो लिखानी जाएगा शिदा क्या करना आपको ये चार असुदियां सुदारनी है पहली क्या है पूंजी पर 10 फ्रेंड ब्याद लगाना बूल गए तो सबसे पहला कारी आपको क्या होगा आपको पूंजी पर ब्याद लगाना है जो कितना लगाना है 10 परतिसत वारसी और कौन सी पूंजी पर लगाना है प्रारंबिक पूंजी पर बात वो ही है कि पार्टरनर को अम इंटरेस्ट ओन केपिटल देना है इधर आएगा क्योंकि फरम के लिए क्या हो गया यह लोस हो गया बस यह प्रार्टरेस्ट ओन की जैसे ही है फरक क्या हो सुनो जैसे अपने इंटरेस्ट ओन केपिटल देना तो यहाँ आपने इंटरेस्ट ओन केपिटल लिखते हैं अपने अब यहां पर क्यांक इंट्रेस्ट ओन केपिटल नहीं लिखकर उसकी जगाए पार्टनर्स केपिटल अकाउंट लिखा जाएगा क्या लिखा जाएगा पार्टनर्स केपिटल अकाउंट यहां पर लिखेंगे नय की interest on capital लिखना bracket में थोड़ा दिखा देना कि आपने ये किस के लिए किया है interest on capital की जगए तो A और B का interest on capital लिख दो अब A की प्रारम में कुझी 42,000 है तो 42,000 का 10% हो गया 42,000 B की कितनी है 56,000 56,000 का 10% हो गया 56,000 तो A क्या तो पुन्जी पर ब्याज आ गया 42,000 और B का पुन्जी पर ब्याज आ गया 56,000 उसके बाद और क्या देना देखो A को वेतन देना है 10,000 परती वर्स किसको देना है A को तो यहाँ पर age salary नहीं लिखेंगे क्या लिखेंगे 2 age capital account 2 age capital account और bracket में दिखा देंगे यहाँ पर salary तो कितने रुपे देना है A को वेतन 10,000 परती वर्स देना है तो यह का वेतन आ गया 10,000 B को commission 20,000 परती वर्स देना है तो यहाँ पर लिखेंगे 2 B capital account और bracket में लिखेंगे commission जो कितना देना है परती वर्स 20,000 रुपे देना है ठीक है RN पर 10% वार्स सिखदर से ब्याद लगाना है RN पर ब्याद है वो साज़दारों से वशूल किया जता है RN पर ब्याद साज़दारों से वशूल करते है तो फर्म के लिए हो गया फिट हो गया तो वो credit है भी लिखा जाएगा यहाँ पर लिखना हो यह partners-capital account एंटस्टओं ड्राइंग ने लिखके partner capital से जतना है तो by age capital account by ец capital account और brass कितना कितना आगे देखो आरन पर दस प्राइट बार सिख़र से ब्याद लगाना है आरम उन्होंने प्रारम प्रारम में किया है अठारा जार का लाश्ट एक ड्रोइंग आधस जार दस जार का टैन परसेंट एक जार तो इसका गया और इसका गया आठजार आठजार का टैन परसेंट है वो आठसो रुपे आ गया तो यह आगया अपना आरन पर ब्याज अब क्या करना है उसके बाद आपको टोटल करना है डेबिट से एड़ का इसका लगा टोटल डेबिट ही ज़दा मिलेगा क्योंकि हमेशाजदारों को आ इसका टोटल करो जो हो गया अपना 49,000 तो इसका टोटल आ गया अपना 49,800 आ गया उसके बाद इधर हो गया अपना एक 18,000 ली तो 49,800 में से कितने गये पहले तो यहाँ पर टोटल बराबर कर दो 49,800 उसमें से 18,000 गटा दो तो 49,800 में से 18,000 गये तो सेश बचगे अपने 38,000 सेश कितने बचगे 38,000 बचगे जो इसका लोग सोन अडजेस्टमेंट माना जाएगा जोड़ा देखो डेबिट सेट जोड़ा जिसका टोटल कितना गया 49,800 उसमें से अठारा सो गए अठारा सो गए तो सेश 38,000 बच गया यह क्या कहलेगा लोग सोन अडजेस्टमेंट अब अडजेस्टमेंट पे चाहे लोग सो चाहे प्रोफिट हो उसे क्या करते हैं करनर में डिस्टिव्यूट करेंगे तो कितना 38,000 यह और बी में बांट यहां पर लिखेंगे बाई कि एज केपिटल अकाउंट कि बाई कि बीज केपिटल अकाउंट बाई एज केपिटल अकाउंट और बाई बीज केपिटल अकाउंट तो इसमें डिस्टिव्यूट करेंगे तो अड़ती जार को एर बी का जो रिस है तीन दो एक हो गया तीन बटे पांच तो यह आ गया 22 800 और पंदर है 200 किटना आगया 22 800 और फंदर है 200 यह एक हो गया यह बीक हो गया यह यानि कि 8000 का दो बटे पांच खिटा कर लो तो यहां पर आगया एज केपिटल में कितना आगया बाईजार आठ सो और इसका आगया पंदर आजार दोसों कहने का मतलब जो 38 डिफ्रेंस हाया है उसे हमने 302 में बाट दिया क्योंकि प्रोफिट और लोस बाटने का जो अनुपात है वो यह है ठीक है अब क्या करना आपको उसके बाद अब आपको इसकी साहता से प्रिष्टियां करनी है तो प्रिष्टियां कितनी होएगी देखो एक ड्रोइंग के लिए और एक हो गई अपने इसको मोलेंगे लोस ओन अड्जेस्टमेंट लोस ओन अड्जेस्टमेंट अब क्या करना आपको इसकी प्रिष्टियां करनी है तो प्रिष्टियां आपको इसकी साहता से करनी है तो इसकी साहता से जब प्रिष्टियां करोगे ए लोश को देबिट करेंगे जर्नल अंट्री करनी आप सब्सक्राइब पहले एंट्री क्या होगी रखो प्रोफिट लोश अड्जेस्टमेंट अकाउंट को देबिट करेंगे तू-एज केपिटल तू-बीज केपिटल प्रोफिट एंड लोश अड्जेस्टमेंट अकाउंट डेबिट डेबिट टू एज केपिटल अकाउंट टू बीज केपिटल अकाउंट तो कितने कितने रुपय है और नुख़्य अगयाँ तो प्रोफिट और लोश अड्जेस्टमेंट अकाउंट डेबिट और टू एज केपिटल टू बीज केपिटल बीज केपिटल जब्विज केपिटल लोश चपन सो आगया नम्बर दोपे PYREE Еंट्री profit and loss adjustment account debit 2 Ayers Capital Profit and loaf adjustment account debit टूँ एज केपितल जो कितना हम दस थार चाहों तो नीचेनेरिशन में थोड़ा सा दिखा दो यहां पर दिखा दो इंटेस्ट और केपिटल और यहां पर दिखा दो एज सेलरी उसके बाद तीसरी एंट्री बन गी अपनी फिर वोई प्रोफिट और लोस अड्जेस्टमेंट अकाउंट डेविट वीज केपिटल अड्जेस्टमेंट अकाउंट डेविट तू एज केपिटल अकाउंट जो कितना रुपे है टू बीच केपिटल अकाउंट कमिशन कितना था अपना बीस जार का इधर वाली तिन्नों एंट्रियां हो गई अब इधर अपनी दो एंट्रिय बचेगी एक तो इंट्रेस्ट ओन ड्रोइंग के लिए और एक लोस और अड्जेस्ट्मेंट के लिए यह दो एंट्रिय आपनी और बचेगी तो गोर करेंगे अपने पहली होएगी इसमें एज केपिटल अकाउंट डेबिट डेबिट बीज केपिटल अकाउंट डेबिट टू प्रोफिट एंड लोश अड्जेस्ट्मेंट अकाउंट टू प्रोफिट एंड लोस अड्जेस्ट्मेंट अकाउंट कित्ने इकती रुपें आएं देखो इसमें Sak5525 थीज आठ सो टोटल अगया अपना अठा रह स्षिट A's capital account, B's capital account, to profit and loss, adjustment account है वो ठारा सोस्टे हो गया एक entry बनेगी अपनी ये वाली, फिर वो ही A's capital account debit, B's capital account debit, to profit and लोस अडजेस्टमेंट अकाउंट कितने आगे बाइस आठ सो और पंदर है दो सो डिफ्रेंस कितने का था 38,000 का यह अपने 38,000 तो इस तरह से यह क्या है लोस है वो डिस्टिबूट हो गया तो अपना क्या था बंद साज़दारी खाता भाईयों में समाईज है तो बंद साज़दार क्या करना उसमें दूसरी विदी थी प्रिष्टियों द्वारा सुधार तो यह अपनी 5 प्रिष्टियां होगी क्या करे करना सबसे पहले देखो सबसे पहले कारी आपका है कि अगर आपको क्लोजिंग केपिटल दे रखी है तो उस क्लोजिंग केपिटल की साहता से आपको क्या करना है ओपनिंग केपिटल ग्याद करनी है ओपनिंग केपिटल ग्याद करने का तरीका क्या हुआ सबसे पहले क्लोजिंग केपिटल ले लिए हमने जो एक कितनी थी 50,000 और बी की थी 60,000 उसमें ड्रोइंग को वापिस क्या करना है एड करना है एड ड्रोइंग कर दिया आपको वापिस प्रोफिट को लेस करना है तो प्रोफिट बंटा होगा तो किस तौट तौफिट। 2 में बंटा होगा और jamas और प्रोफिट। कीतना था पिछले साल का प्रोफिट। था अ अपना तीस जार ào 3,000 pewno को अमने क्या किया 30nel में मैं बंटा तो strah polls 8,300 lower-1,50 यौरा nó करेंगे प्रारंबिक कुंजी के लिए ओपनिंग केपल ग्याद करने के लिए अपने प्रोफिट को वापिस लेस्ट कर देंगे तो प्रारंबिक कुंजी होगे क्योंकि प्रारंबिक कुंजी पर ही ब्याज दिया दता है इसलिए हमने ग्याद किया है उसके बाद क्या करना आपको देखो फीनल अरजस्ट्मेंट अकाउंट बनाया जो जो चीज बूल गए वो उनका सारों का समाईजन करेंगे तो एक तो पु के रही प्राइब्य भी अधिकर आट की पर्ति देताइब्यक्स कामीशन करेंगे चाहिए तो चाहिए कि कि Shark already पूल गया कि विञतेल होकि मृशन को मिशन करेंगे चुन संदेगे है आरन पर 10% बार सिख दर से ब्याज है आरन पर 10% बार सिदर से ब्याज लगाएंगे आरन उनका देरखा है 10,000 और 8,000 का जो उन्होंने वर्ष के प्रारण नहीं कर लिया तो 10,000 का 10% हो गया 1,000 और 8,000 का हो गया उसके बाद क्या करना इन दोनों का डिफ्रेंस निकालना है डिफ्रेंस निकालेंगे तो इधर अपना टोटल करा 49,600 और इधर आगया अपना शेवकेवल अठारा सो तो 38,000 का जो डिफ्रेंस आगया वो लो सोन अडजस्ट हो गया क्योंकि डेबिट साइट ज्यादा होगी जिसे हमें किस बाटना है और 15,200 या अडटीज आरा अगया अब आपको क्या करना इसकी साहता से एंटरी करनी हैं इसकी साहता से देख elabor एंटरी होगी इधर louze दिश्टमाइट अकाउंट ङभी केपिटल एज केपिटल बीज केपिटल टूपी एंडल अडजस्टमेंट एक एंट्री यह हो गई उसके बाद एक एंट्री होगी अपनी एज केपिटल बीज केपिटल टूपी एंडल अडजस्टमेंट जो लोस और अडजस्टमेंट के लिए होगी इतनी एंट्री होएगी अपना य तो विदियों के नाम से ऐसे आजाए प्रिष्टियों द्वारा तो भी विदि करनी है, यह आजाए लाबानी समय जन खाता खोल कर तो भी विदि करनी है आपको, अगर आजाए एक प्रिष्टि द्वारा सुधार, तो आपको पहली विदि का प्रियोग करना है, यह आजाए तो आज अपना ये चैप्टर यहाँ पे कम्प्लीट हो गया कल से अपने दूसरा लेशन करेंगे जिसका नाम है साज़दार का परवेश admission of a partner वो अपने कल से स्टार्ट करेंगे धन्यवाद